दोस्तों पिछले साल मुरिस गराज मतलब aging ने इंडिया में अपनी पहली गारी mg और लॉंच के ताइम में इस गारी ने जम्रदत सक्सेश हाफिल की और इंडिया में mg ह exceptr ने मुरिस गराज के फास कंपनी ने अपनी पहचान बनाई और दोस्तों अब मुरिस ग्राज इंडिया में अपनी एक और नए गारी लॉंच करने के तयारी में है जो कि एमजी की फेवन फीटर ऐसीवी कार एमजी ग्लॉस्टर है इस कार को कंपनी ने फेबरेदी में डेली आटोस्पो में भी शोकेस किया था और जल्द ही एमजी ग्लॉस्टर इंडियन और वाल मार्केट में मिल लॉंच होने वाली है हाल फिलाल एमजी ग्लॉस्टर इंटरनेशनल मार्केट में अलग अलग जगा अलग अलग नाम से बिखती है और इंडिया में ये कार एमजी ग्लॉस्टर के नाम स दश्तक दे सकती है एंजी ग्लॉस्टर एक शांदार डिवान एंड लूक के साथ-साथ इंटियर में कई पर प्रिमियम फीचर से लाइस एक शांदार सेवन फीटर एशुवी कार होगी और इंडिया में लॉंच होने के बाद इस वीडियो में हम इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में बेल यक्म को प्रेस कर दीजिगा ताकि आपके पास डेली आटमायल वीडियो के नोटकीशिन पहुशते रहें दोस्तों मुरिष ग्राज ने हाल विलाल अपनी इस एमजी ग्लॉश्टर को डेली ओटास को में शोकेस किया था जिसके अधार पर हम आपको इस कार के जानकारी देने वाले हैं साथ ही में गारी में एक बड़ा सा मस्कुलर फ्रंट बंपर देखने को मिल जाता है और नीचे सी शेप वाले एलेडी फॉग ल किछ अलॉय वीर्स मायनिंग जाते हैं क्रोम डोर हेंडल मिल जाते हैं और स्टैलिश और फाइट रियर मेरी मिल जाती है जो की रूफ लाइनिक दक जाती है और साथी गारी में गॉलस्टर में वड़े विंडोस के साथ-थान नीचे भी फूट एरिया में क्रों अपने गा कर दोस्तों इन सारे body elements के साथ MG Gloucester का look काफी कमाल का लग रहा है और अपनी segment के बाकी गाड़ियों को जवदस्त competition देने वाले है आपको कैसे लग रहा है comment करके विरूर बदाईएगा बात करें MG Gloucester के engine की तो इस कार में MG powerful engine offer करेगी MG Gloucester में आपको 2.0L का turbo charge, petrol engine और 2.0L का turbo devil engine देखने को मिल जाएगा दोनों ही engine BS6 होने वाले हैं और ये कार manual और automatic दोनों transmission option के बाद offer की जाएगी कार के interior में भी cool space के साथ-फाथ कई सारे comfort and convenience की feature आपको देखने को मिल जाएगे MG Gloucester 6 Feetor और 7 Feetor दोनों variant में मिल जाएगी 6 Feetor variant को MG, MG Hector Plus के नाम से market में launch कर सकती है और 7 Feetor variant के लिए Gloucester नाम दे सकती है कार के interior में आपको कई सारे feature मिलने वाले हैं जो कि इस कार को well feature free loaded SUV कार अबनाने वाले हैं MG Gloucester में 12.3 inch की touchscreen friend system मिल जाएगी जो कि segment की बाकी कार्डियों से मगाबले सबसे बड़ी होने वाली है कार की touchscreen में आप कई सारे feature को assess कर सकते हैं जैसे की internet and sim card connectivity, bluetooth and usb connectivity, geofencing, android auto and apple car play, multimedia connectivity के साथ-फाथ और भी कई सारे features को आप touchscreen में assess कर सकते हैं इसी के साथ कार के interior में 8 inch की digital instrument cluster, 3-1 automatic climate control, cooled and heated seats के साथ-फाथ और भी कई सारे comfort एक फीचर मिलने वाले हैं जो कि इसे एक premium 7-feet SUV कार बनाएंगे बात करें safety की तो दोस्तों Gloucester अच्छे काफे safety features के साथ loaded SUV कार होने वाले है इस कार में आपको six airbags, autonomous emergency braking, ABF के फाथ EBD, electronic stability program, automatic parking function, lane keep assist के साथ पाता दोस्तों जैसे और भी कई सारे safety features मिल जाएंगे बात करने Gloucester की कीमत और launch date के तो दोस्तों इंडिया में MG Gloucester इस साल के 50 season तक launch हो सकती है और इसकर की शुराती शुरूम कीमत हाल फिलाल करीब 27 लाग रुपी के आफ़ाव बताय जा रही है अभी दोस्तों देखना ये होगा कि क्या MG Gloucester इंडिया में launch होने के बाद MG Hector की तरह चांदार performance दिखा पाती है या नहीं आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं और वडियो अच्छा लगा होते हैं लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्रेब कर लें और पात में बल आकिन को प्रेस करना मजबूल है थैंक्यू वर्यमच आपको दिन शुब रहे